इस समय बड़ी खबर आ रही है चुनाव की तारीखों को लेकर चुनाव आयोग ने आज कर दिया है विदान सभा चुनाव की तारीखों का एलान जम्मू कश्मीर में जहां तीन चरणों में होगा मद्दान वहीं हरियाना में एक ही चरण में होगा मद्दान हरियाना में 1 अक्टूबर को होगी वोटेंग, 4 अक्टूबर को आएंगे चुनाव के नतीजे हरियाना में विधानसभा की कुल 90 सीटे हैं, फिलहाल सूबे की सत्ता पर BJP काबिज है वर्तमान में 3 सीटे खाली हैं और BJP के 41 विधायक हैं, कॉंग्रेस के 39, JJP के 10 और INLD और अचलपी के एक एक विधायक हैं हरियाना विधानसभा का कारेकाल 3 नवंबर को खत्म हो रहा है आयोग ने चुनाव संबंदी तैयारियों का जायजा लेने के लिए हाल ही में हरियाना का दोरा भी किया था अब कर दिया गया है चुनाव की तारीखों का एलान वही हरियाना में एक ही चरण में होगा मदान हरियाना में एक अक्टूबर को होगी वोटिंग चार अक्टूबर को आएंगे चुनाव के नतीजे हरियाना में विधानसभा की कुल 90 सीटे हैं फिलाल सूबे की सत्ता पर BJP काबिज है वर्तमान में 3 सीटे खाली हैं और BJP के 41 विदायक हैं कॉंग्रेस के 29, JJP के 10 और INLD और अचलपी के एक एक विदायक हैं हर्याना विदानसभा का कारेकाल 3 नवंबर को खत्म हो रहा है आयोग ने चुनाव संबंदी तैयारियों का जायजा लेने के लिए हाल ही में हर्याना का दोरा भी किया था अब कर दिया गया है चुनाव की तारीकों का एलान एक अक्टूबर को हर्याना में होगा मतदान और 27 अगस्त को जारी कर दी जाएगी आखरी वोटर लिस्ट इस समय बड़ी खबर आ रही है चुनाव की तारीकों को लेकर चुनाव आयोग ने आज कर दिया है विदान सभा चुनाव की तारीकों का एलान जम्मू कश्मीर में जहां तीन चरणों में होगा मतदान वहीं हर्याना में एक ही चरण में होगा मतदान हरियाना में 1 अक्टूबर को होगी वोटेंग, 4 अक्टूबर को आएंगे चुनाव के नतीजे हरियाना में विधानसभा की कुल 90 सीटे हैं, फिलाल सूबे की सत्ता पर BJP काबिज है वर्तमान में 3 सीटे खाली हैं और BJP के 41 विधायक हैं, कॉंग्रिस के 29, JJP के 10 और INLD और HLP के एक एक विधायक हैं हरियाना विधानसभा का कारेकाल 3 नवंबर को खत्म हो रहा है आयोग ने चुनाव संबंदी तैयारियों का जायजा लेने के लिए हाल ही में हरियाना का दोरा भी किया था अब कर दिया गया है चुनाव की तारीक हुगा एलान एक अक्टूबर को हरियाना में होगा मतदान और 27 अगस्त को जारी कर दी जाएगी आखरी वोटर लिस्ट अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और नोटिफिकेशन पाने के ले बेल आइकन भी तबा दे किसान तक खाना है तो उगाना है